राखी से पहले इन राशी वालों के लिए होने वाला है कुछ अलग। 18 अगस्ट 2024 को शनी का नक्षत्र परिवर्तन आपके जीवन में नई चनौतियों का संकेत दे रहा है। जियोतिश शास्त्र के अनुसार, जब भी कोई ग्रह अपनी स्थिती बदलता है, तो उसका प्रभाव हर राशी पर पढ़ता है। इस बार रक्षा बंधन के पहले शनी नक्षत्र का परिवर्तन कुम्ब राशी में हो रहा है, जो कई राशियों के जीवन में उथल पुथल मचाने वाला है। क्योंकि शनी की द्रिष्टी आपके जीवन में समस्याओं और कठिनाईयों का संकेत दे रही है। तो किस राशी में नक्षत्र परिवर्तन करेंगे और इससे किन राशियों को सतर करने की जुर्णत है। अधर महादेव, जैवावावेतेनाद, सनी अभी वर्तमान में उम्भ राशी पर विराजमान हैं और उम्भ राशी पर ही वक्री हैं। वक्री अवस्था में ही ये नक्षत्र परिवर्तन करने जा रहे हैं। 18 अगस्त को सनी पुर्वाग्र पदनक में प्रवेस करेंगे। तो नक्षत्र परिवर्तन करने से सनी की दृष्टी जो है वह तीन राश्वी वालों के उपर खराब होने जा रहे है। करक राशी शनी का नक्षत्र परिवर्तन करक राशी वालों के लिए आर्थिक संकट का कारण बन सकता है। करक राशी वालों के लिए यह समय व्यापार में नुकसान का संकेत दे रहा है। और इमीन यह तीन राशी वालों के उपर संी की कुडिस्टी हो जाएगी। उनका आर्थिक घाटा हो सकता है, व्यापार में हानी हो सकती है, सारणी कस्ट हो सकता है और मन असांत रहेगा। उपाए शनी के दुष प्रभाव से बचने के लिए सावन पूर्णिमा के दिन भगवान शिव का जलाभिशेक अवश्य करें। इसके साथ ही हनुमान जी की पूजा करें। क्योंकि शनी के कश्टों से मुक्ती दिलाने में हनुमान जी की विशेश भूमिका होती है। तो इससे बचने के लिए धन्वान जी की आरादना अवस्य करें। ये तीन रास्य वाले इसे इस रूप से धान रखें। कि शनी की जो पूर्णिमा के दिन जदी हो सके। तो सीवजी का जलाभी से निश्चित रूप से करें। क्योंकि सनी महराज के गुरू जो हैं वह संकर भगवान है। जदी आप 18 तारीख वक्री होंगे और 19 तारीख कुरुमा को संकर भगवान के उपर जलाभी से करते हैं। तो निश्चित रूप से शनी की आपके उपर घ्रपा होगी पुद्रिस्पी नहीं होगी। यहाँ समय कठिन हो सकता है। लेकिन उचित उपायों के साथ इन समस्याओं का सामना किया जा सकता है। शनी का नक्षत्र परिवर्तन आपके जीवन में चुनौतिया लेकर आ सकता है। लेकिन धैर्य और समझदारी से आप इस समय को भी सफलता में बदल सकते हैं। लोकल 18 के लिए देवघर से परमजीत सिंग की रिपोर्ट